SGM रमीश देव ने नोखा बंद के नए आदेश जारी किये लोगडाउन 14 अप्रेल तक जारी रहेगा इस उरान आमचन के लिए आती आवश्यक सेवाओं की उपलपता के लिहा से नोखा उपकन छेत के विभन व्यापारिक प्रतिस्ठानों के लिए मंगलवार को उपकन मजिस्ट्रेट रमीश देव ने नए आदेश जारी किये हैं उन्होंने बताया कि किराना दुकाने 2, 4, 6, 8, 10, 12 और 14 अप्रेल तक सुबा 8 से दुफैर 1 बज़े तक खुली रहेगी वहीं फल सबसी के दुकाने सुबह 9 बज़े से दुफैर 1 बज़े तक खुली सकेंगी सभी को मास्क पहनना जरूरी होगा यह मुखी अवेलना करने पर सम्बंदित के खलाफ सकत कारवाही की चाएगी वहीं मंगलवार को लोकटाउन में सुबह 9 से दुफैर 1 बज़े तक किराना और सुबह 9 से 11 बज़े तक फल सबसी के दुकाने और रिलाइंस स्मार्ट खुला रहा और लोगों ने सामान की खरिदारी के बाद निर्धारी तवदी के बाद दुकाने अपने आप ही बंद कर दी प्रशासने को और पुलिस अधिकारी दिन भर गर्ष्ट लोकटाउन की पालना कराते हेदू दिखाई दिये स्थागित करोना महामारी संकट को लेकर मंगलवार को सीमार में मंतरी परिशत की बैठा कोई जिसमें करोना की कारणा आए संकट को लेकर कई एहम निर्धार लिये गए पैठक में मुख्यमंतरी से लेकर अधिकारी करमचारियों के मार्च महीनी के वेतन का हिस्सा इस्थागित करने का निर्णे लिया गया है इस राशी से जरुतमन लोगों को पंदरा सो रुपे और अनूग्रे राशी मिलेगी बैठक में निर्ने किया गया कि मुख्यमंती, उपमुख्यमंत्री, मंत्रीगर्ण, विधानसबाध्यक्ष, नेधाप्रतिपक्ष मुख्य सचे तक, उपमुख्य सचे तक, समस्त विधायक गर्ण के मार्च महीने के सकल वेतन, 75% हिस्सा स्थागित रखा जाएगा, इसी तरह पर निर्वत पैंशनों की मार्च महीने की सकल पैंशन का 30% हिस्सा भी इस्तागित रखा जाएगा, लेकिन चिकित सास्वास्त सेवाओं के सभी इस वर्गों के अधिकारियों, करमचारी, पुलिस कर्मियों, चतुर शेनी, करमचारी, समविदा और मानिदे पर कारेरत कर्म है, आज से मन्रेगा श्रमिकों को बड़ी हुई मजदूरी मिलेगी, आज से प्रतेक श्रमिकों काम करने पर 220 रुपे प्रति दिन मजदूरी मिलेगी, इससे पहले मन्रेगा श्रमिकों को 182 रुपे प्रति दिन मजदूरी मिल रही थी, लेकिन आज एक अप्रेल से प्रति पायती राज विभाग के आयुक्त पीसे किशन ने सभी जिला कलेक्टर्स और सभी जिला समन्वियों को को आदेश चारी कर दिये हैं जिसके तहर आज से बड़ी हुई मजदूरी दी जाएकी शहर में लोकडाउन की पालना नहीं करने वालों की अब खैर नहीं गली गुमने वाली बाइक सवार पुलिस हुई रवाना कोरोना वाइरस के चलते पूरा भारत लोकडाउन है बीगान एर में इस लोकडाउन को सुनिश्चित करवाने और डिस्टेंस बनाए रखने के लिए आज बाइक सवार पुलिस टीम रवाना हुई है एसपीर प्रदीर मुहुन शर्मा ने टीम को रवाना करते हुए बताया कि शेहर के ऐसे कई अंद्रूनी हिस्से हैं जहां पुलिस की जीप या बोलेरो नहीं जा सकती ऐसे में सामने आया है कि कई लोग लोगडाउन का पालन नहीं कर अन्य लोगों की जीवन को खत्रे में डाल रहे हैं इसी को ध्यान में रखते हुए बाइक सवार पुलिस टीमों का अगाचन किया गया है एक बाइक पर दो पुलिस कर्मी सवार होंगे इन टीमों में कुछ महिला पुलिस कर्मियों की टीमें भी है